लो माइडियर फ्रेंड्स हाव आई यू आई होप यू आल विल बी फाइन पेके 25 एंजी के यूटूब क्लासस पर आपका बहुत-बहुत स्वागत रास्टपति के टॉपिक पर जर्चा कर रहे हैं इंदे न हम इसी रास्टपति के टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज हम बात करेंगे रास्टपति को दी जाने वाली न्याइक सक्तियों के बारे में यानि कि जुडेसली पावर ओफ प्रेसिडेंट की तो चली सुरू करते हैं उससे सुरू करने से पहले हमें कुछ चीज़ें समझ लेना बहुत जरूरी है और कुछ एक्जामपल को भी अपराधी रास्टपति के समक्ष छामायाचन यानि प्रेसिप्टेशन की याज्च का दायर किये थे दूसरी बात याद है आपको एक और मामला 1991 में जब राजियु गांधी की हत्या कर दी गई थी रेली के दौरान उस टाइम पे राजियु गांधी के सारे हत्यारों ने स यहां रास्टपति के छामायाचन के कोखारिच करने के बावजूद वो दूबारा मद्रा साइdy कोट में अपेल किये थे क्या है यह यह श्शमायाचन और इसकी प्रेकिति कैसे होती है क्या रास्टपति सज़़को माप कर सकता है ये सारे ऐसे कोश्च जिनको हमें जानना बहुत जरूरी है और यह सारे ऐसी कोश्चन किसके अंतरगत आते हैं राष्ट पते के न्याइक सक्तियों के अंतरगत आते हैं राष्ट पते के जुडेसली पावर के अंतरगत आते हैं तो चलिए मिलते हैं और देखते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और राष्ट पते के न् या राश्ट्ठपती का पद अनुपस्टित हो ऐसी स्थिती में राश्ट्पती के पद पर अधिकारिक तौर पर कर्यर्थ वेक्टी यानि कि उपराश्ट्पती इनकी निगुति करते हैं साथ ही राष्टपती सुप्रीम कोट के मुखने अधिस को सपद दिलाते हैं और 25 हाई कोट हमारे देश के 25 हाई कोट के मुखने अधिसों को निगुति भी राष्टपती करते हैं लेकिन यहां सपद दिलाने कसरे संबंधित राज्य के राज्यपाल को जा करते हैं आर्टिकल सेवंटी टू की आर्टिकल सेवंटी टू क्या कहता है देखते हैं देखो आर्टिकल सेवंटी टू को समझने से पहले हमें कुछ और तत्य समझना जरूरी है कोई भी केस सबसे पहले सेशनल कोट में जाती है डिस्टिक लेवल वाले कोट पे जाती है यद हाधी आप हाई कोड के मामले से भी आपको ने राश्ट पते के समक्ष प्रेशिप्टेशन याने की चमादान की याची का जायर कर सकते हैं और इसका उधारड हमें देखने को मिलता है याद है आपको नीसो इंक्यान नवी, राजियो गांधी हत्या कांट वाला मामला आपको पता है राजियो गांधी जब रही हिली के दौरान साओफ इंडियन ने उनकी हत्या कर दी तो उनके अपरादियों को सेस्नल कोट ने फांसी की सज़ की सुनाई थी उनके हत्यारों के विपकेल ने याचिका दायर की मद्रास हाई कोट ने सेशनल कोट के बात को बरकरार रखा और उनकी याचिका खारिच कर दी इस पर हाई कोट के निर्णे के विरोधिये लोग पहुँचे सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट ने भी मद्रास हाई कोट के मामले को बरकरार रखा मद्रास हाई कोट के निर्णे को बरकरार रखा और वही निर्णे सुनाया जो की पहले मद्रास हाई कोट ने सुना दिया थ और यह अब चले राष्ट पती के पास प्रिश्रिप्टेशन यानि कि छमायाज का दायर करने के लिए राष्ट पती 2004 से लेकर 2011 साथ साल बाद निर्ने दिया और कहा क्या कि इनको फॉंसिक सजय मिलने चाहिए मैं मद्रासाइ कोट और सुप्रीम कोट की निर्ने के समिक दोनो लेकिन यह चमादान यह माफ करने की आचिका जो कि राष्ट पती के पास रखी जाती है इसमें राष्ट पती उनकी सजा को कम कर सकता है उनकी सजा को माफ कर सकता है उनकी सजा को स्थेगित कर सकता है ऐसे पावर राष्ट पती के पास होते हैं लेकिन यह राष्ट पती की स आगे देखते हैं और किन-किन तत्यों को समझना है राष्ट पती अप्राधिक व्यक्तियों दोरा डाले गए छमाय आचका पर अलग-अलग प्रकार से निर्णे सुनाता है वह सजा को कम कर सकता है सजा की प्रकति बदल सकता है सजा को माफ कर सकता है ऐसे प्रावधान राष् देख सकतिया नहीं है राष्ट पती के निर्णे की अवधी के संबंध में सम्विधान में कहीं भी किसी तरीके से उलेख नहीं किया गया है साथी आर्टिकल सेवंटी टू में ये इस बात कभी जिक्र किया गया है कि आप यह दिराष्ट पति के छमाय आजने प्रेश्रीप सजा को कम करना, सजा को माफ करना, सजा को स्थेकित करना यह सजा के प्रकति को बदल देना यह राश्टपती इस प्रकार के प्रावधान राश्टपती के पास होते हैं जब राश्टपती के समक्ष कोई भी छमायाचना या प्रेसिप्टेशन खारे याची का रखी जाती है तब आर्टिकल सेवंटी टू के तहत यह एधिकार भी सामिल है कि राष्ट पती छमा कर दे, राष्ट पती सजा को कम कर दे, राष्ट पती सजा को स्थगित कर दे, राष्ट पती सजा की प्रैक्रति में परिवर्तन कर दे और म्रत्यु दंड जैसे मामले में आस्थाय निलंबन कर सजा को माप नहीं कर सकता राष्टपती द्वारा छमादान किस इस्तिती में राष्टपती के सामने आप छमादान की आचिका या प्रेसिप्टेशन डालोगे तो यह है जब दंड सेना न्याले द्वारा दिया गया हो संगी विशे से संबंधित विधी के विरुद्ध हो तथ हम रत्तु देंड की सजा हो ऐसी तीनों इस्तिती में राष्टपती के समक्ष आप समादान की आचिका दे सकते हैं आर्टिकल 143 कहता है कि इस मामने में राष्टपती उच्छतम न्याले से परमर्स ले सकता है इस पर सुझाओ देने के लिए सुप्रीम कोट एक समविधानिक पीट का गठन करती है यानि कि Constitutional Bench का गठन किया जाता है इस Constitutional Bench में कम से कम पाथ जज़ों के पीट होती है और ये जरूरी नहीं कि राष्टपती द्वारा मांगे गई परमर्स को सुप्रीम कोट दे और ये भी जरूरी नहीं कि राष्टपती सुप्रीम कोट के परमर्स को माने राष्टपती स्वाविवेक से वा मंत्री परिशत के सला दौनों से सुप्रेम कोड के परमर्स ले सकता है इसका उधारण देखते हैं बेरुवारी बाद 1958 क्या बोला गया है इसमें पंडित जवाहर लाल नहरू और पाकिस्तान के राष्टपती गुलाब नूर के मद्ध समझोता हुआ था पंडित जवाहर राष्टपती से इस विषय पर तातकालिन राष्टपती कौन थी डाजेंद्र प्रसाद से इस विषय पर सला मांगी थी राष्टपती ने सुप्रीम कोट को परमर से मांगा था सुप्रीम कोट ने आर्टिकल 368 का जिक्र किया जिसमें I hope कि आप राष्टपती के न्याइक सक्तियों के बारे में यानि कि जुडिसियल पावर आफ प्रेसिडेंट के बारे में अच्छे से समझे होंगे इसमें दो-तीन चीजों का जिक्र किया गया है राष्टपती के न्याइक सक्तियों में वो हैं सुप्रीम कोट और हाई कोट के सभी न्याइधीसों को राष्टपती निविक्त करते हैं हाइक कोट के न्याइधीसों को इस्थांतरड करने का अधिकार सुप्रीम कोट कहता हूँ यह राश्टपती के पास होता है सांथ ही न्याइक सक्तियों के अंतरगत राश्टपती के पास किसी भी सजा को माफ करना सजा को स्थेगित करना, सजा को कम करना वह सजा की प्रक्ति बदल सकने की छमता होती है यह पावर होता है, अधिकार होता है और राश्टपती के छमादान के बारे में हमने अच्छे से चर्चा किया इसके अगले अध्या में हम बात करेंगे राष्ट्रपती के वित्तिय सक्तियों के बारे में तब तक आप सब अपना ख्याल रखी बहुत बहुत धन्वाद थैंक यू